महीनों बाद भारत लोतने के बाद प्रियंका चौपडा अपने पती निक जोनस और बेटी मालती मेरी चौपडा जोनस के साथ आयुध्या पहुँच गई वहाँ उन्होंने परिवार के साथ राम लला के दर्शन किये ये 2024 में पहली बार है जब प्रियंका भारत आई है कुछ दिन पहले ही उनके पती निक जोनस भी मुंबई पहुँचे थे अब ग्लोबल स्टार अपने परिवार के साथ राम लला के दर्शन के लिए पहुँची ह मुंबई आने के बाद से अभी तक प्रियंका चौपड़ा को कई इवेंट्स में भी देखा जा चुका है सबसे पहले उन्होंने अपनी जुल्री ब्रैंट बुलगारी के स्टोर का उधगाटन किया था वहीं मुंबई के जियो वर्ल प्लाजा में ये स्टोर खुला है और ये भारत का पहला बुलगारी स्टोर है इसके बाद प्रियंका को इशाम मानी, राधिका मर्चिंट और श्लोका महता के साथ होली की पाती करते हुए भी देखा गया उनका पिंक साड़ी और करोणों की जुल्री वाला लुग भी वायरल हुआ था इधर 19 मार्च को प्रियंका चोपड़ा इवेंट में पहुची थी एक या उन्होंने अपने प्रोडक्शन बैनर पॉपल पेवल पिक्चर्स के तले बनी डॉकुमेंटरी फिल्म विमन ओफ माय बिलियन का एलान किया था इस सब के बाद अब प्रियंका चोपड़ा राम लला से मिलने और उनके दर्शन करने आयोध्या पहुची प्रियंका के साथ उनके पती निक जोनस और बेटी मालती नजर आये एक्टर्स और उनके परवार की ये तस्वीरें सोशल मीडिया पर वायरल हो गई है और इन तस्वीरों में प्रियंका चोपड़ा को येलो सूट पहने हुए देखा जा सकता है उन्होंने अपनी गोद में बेटी मालती को उठाया हुआ है और औरेंज आउटफुट में मालती काफी क्यूट लग रही है साथी वाइट कुर्था पाजामा पहने पती निक जोनस प्रियंका के साथ नजर आ रहे है एक्टरस को मंदर के पुजारी से माथी पर तिलक लगवाते हुए भी देखा गया और ये तस्वीरें काफी खुबसूरत नजर आ रहे है प्रियंका चौपड़ा के तस्वीरें सोशल मीडिया पर वाइरल हो रही है और फैंस उन्हें और उनके परिवार को खुब प्यार भी दे रहे है